KMDC student loan के रिन्यूअल एप्लीकेशन फाइनली ओपन कर दिए गए हैं, जिसमें आप लोगों को स्टडी करने के लिए पचास हज़ार रुपये से लेके पाँच लाख रुपए तक का लोन मिलता है सरकार की तरफ से। तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को मैं इसी लोन के बारे में सारी जानकारी देने वाला हूँ, कैसे अप्लाई करना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, ऑनलाइन अप्लाई करने की डेट क्या है, एंडिंग डेट क्या है और प्रोसेस कैसे करना है, सारी चीज़ें मैं आप लोगों को डिटेल में बताऊंगा। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना और जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और जो लोग भी फेसबुक पे देख रहे हैं आप लोगों के लिए ख़ास ये इंस्ट्रक्शन है कि आप लोग एक बार मेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि फेसबुक चैनल बीच-बीच में मेरा बंद हो जा रहा है, पता नहीं क्या गड़बड़ चल रही है। अगर आप लोग रेगुलर अपडेट मिस नहीं करना चाहते तो वहाँ पे भी एक बार सब्सक्राइब करके रख लेना। तो जैसा मैं फेसबुक पे भी डालता हूँ वैसे यूट्यूब पे भी डालता हूँ। जैसे कि आप सब लोग देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर ये नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है, इसकी डेट भी आप लोग देख सकते हैं, सत्रह तारीख का ये नोटिफिकेशन है, सत्रह अगस्त का। उसके नीचे सब्जेक्ट भी आप देख सकते हैं, अंडर the Arivu scheme जो लोन है वो रिन्यूअल के लिए है, ये याद रखना, साल दो हज़ार चौबीस पच्चीस के लिए ओपन कर दिए गए हैं। नीचे अगर आप लोग देखेंगे तो इसमें कौन अप्लाई कर सकता है वो बताया गया है। जो भी C E T, D C E T, P G C E T, NEET से जो के ई ए से गए हैं वो लोग, और उसमें कोर्स भी मेंशन किया गया है कि कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं। Under graduate, post graduate courses कौन से कौन से रहेंगे, मेडिकल यानी कि M B B S, M D और डेंटिस्ट, आयुष, इंजीनियरिंग, टेक्नोलॉजी यानी कि बी ई, बी टेक जो आता है आपका, एम ई, एम टेक जो आता है वो, वो लोग, और बैचलर इन आर्किटेक्ट और M B A, M C A, L L B, B S C in horticulture, साथ में एग्रीकल्चर के, डेयरी टेक्नोलॉजी, फॉरेस्ट, सारी चीज़ें इसमें मेंशन की गई है। आप लोग एक बार पढ़ लेना। फार्मेसी वालों के लिए भी है, सारी चीज़ों के लिए यहाँ पे मेंशन किया गया है। अब इसमें और एक चीज़ एक्स्ट्रा ऐड कर दी गई है, जो लोगों ने भी पहली बार जब लोन लिया था, अब ये सेकेंड टाइम जो रिन्यूअल अप्लाई कर रहे हैं, तो आपने पहली बारी जो लोन लिया था उसका बारह परसेंट जो है ना आप लोगों को एक रिसिप्ट भरनी पड़ेगी, उसका ऑफिशियली यहाँ पे मेंशन किया गया है। अप्लाई करने के टाइम पे ये कंपलसरी है। इस लोन को रिन्यूअल अप्लाई करने की जो स्टार्टिंग डेट है वो है सत्रह अगस्त दो हज़ार चौबीस। ये डेट से आप लोग भरना स्टार्ट कर सकते हैं ऑनलाइन, और लास्ट डेट भी दी गई है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर two thousand twenty four. इसके अंदर अंदर आप लोगों को अप्लाई कर लेना है। अब बात करते हैं इसको ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। सबसे पहले आप लोगों को ब्राउज़र ओपन कर लेना है। यहाँ पे आप लोगों को सर्च कर लेना है KMDC, search कर लेना है। यहाँ पर आप लोगों को जो सबसे पहला जो ऑप्शन दिख रहा है उसके ऊपर आप लोगों को क्लिक कर लेना है। आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपको समझाने के लिए मैं इसको इंग्लिश में कन्वर्ट कर देता हूँ। देखिए इंग्लिश में कन्वर्ट हो चुका है। यहाँ पर अगर आप लोग नीचे जाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे जो सबसे पहला ऑप्शन दिख रहा है आपको Arivu education loan scheme उसके ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। उसके ऊपर ओपन नाउ का भी टैग दिख रहा होगा आप लोगों को, तो उस पर क्लिक कर दो। कुछ इस तरीके से आप लोगों की वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पर ऊपर आप लोग देखेंगे तो ये जो है ना फ्रेश के ऊपर है। अभी हम लोगों को जाना है रिन्यूअल के ऊपर। यहाँ पे साइड में जब क्लिक करेंगे तो देखिए रिन्यूअल का सेक्शन यहाँ पे ओपन हो जाता है। यहाँ पर सबसे पहले मैं आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स बता देता हूँ। आप लोगों की स्टडी सर्टिफिकेट बोनाफाइड, यानी कि आप लोगों के कॉलेज से आप लोगों को स्टडी सर्टिफिकेट ले लेनी है। उसके बाद आपके कॉलेज का फीस स्ट्रक्चर, आपका एक पूरा जितनी फीस है क्या है वो कॉलेज से मिल जाएगा आप लोगों को ये सारी चीज़ें। उसके बाद प्रीवियस ईयर के मार्क्स कार्ड्स, आप लोगों का कॉलेज का बैंक का डिटेल्स, फिर जैसे कि मैंने बताया सिक्योरिटी डिपॉजिट, लास्ट टाइम आपने जो लोन लिया था उसका 12% आप लोगों को सिक्योरिटी डिपॉजिट का रिसिप्ट भर के रिसिप्ट लगाना है। उसके बाद आपकी के ई ए की ऑर्डर कॉपी जो पहले आई थी, उसके बाद आपकी इनकम कास्ट सर्टिफिकेट, उसके बाद आप लोगों की जो है ना बॉन्ड लगवाना है, जो बॉन्ड आपने लास्ट टाइम भी लगवाया होगा वो आप लोगों को पता ही होगा, नहीं भी है तो यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन दिया गया है, डाउनलोड करके बॉन्ड बनवा दीजिए। उसके बाद स्टूडेंट्स और पेरेंट्स का सेल्फ डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट, ये भी यहीं पे मिल जाएगा, इसको भी आप लोग जो भी फॉर्म है फिलअप करके साइन करके लगवा देना। अब ये सारे डॉक्यूमेंट्स तो हो गए। अब अप्लाई करने के लिए आप लोगों को ऊपर अप्लाई नाउ का जो ऑप्शन दिख रहा है उसके ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं आप लोगों का रिन्यूअल बता रहा है, यानी कि फ्रे, आ, फ्रेश का जो है ना ऑनलाइन बंद हो चुका है, यहाँ पे जो है ना रिन्यूअल दिखा रहा है, तो उसके ऊपर आप लोग क्लिक कर लेना। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं आप लोगों को यहाँ मोबाइल नंबर एंटर करना है। लास्ट टाइम जो आपने मोबाइल नंबर दिया था वही एंटर करना, एंटर करके सबमिट पे क्लिक कर देना। तो यहाँ से आप लोगों का प्रोसेस चालू होगा। जो भी वो डिटेल्स पूछ रहा है आपको फॉर्म फिलअप करना है, सारी चीज़ें आप लोगों को कर देनी है। उसके बाद याद रखना, जैसे ही आप लोग सारी चीज़ें फॉर्म वगैरह फिलअप कर देते हैं, आप लोगों को जो मैंने डॉक्यूमेंट्स बताए हैं उस फॉर्म के प्रिंट आउट के साथ सारे डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं। सारे डॉक्यूमेंट्स लगवा कर लेके जाके आप लोगों को KMDC ऑफिस में भी देकर आना है, जैसे लास्ट टाइम आप लोगों ने दिया था। तो बस इतना करने के बाद आप लोगों का काम हो चुका है। लोन का अगर आप लोगों को स्टेटस जानना है तो आप लोग इसी वेबसाइट से लोन का स्टेटस जान सकते हैं, उसकी वीडियो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता रखी है। तो आई होप आप लोगों को सारी चीज़ें डिटेल में समझ में आ गई होगी। कुछ भी अगर आप लोगों को डाउट है तो नीचे कमेंट कर देना, मैं उसका आंसर आप लोगों को दे दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, चैनल पे तो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.